हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel sandeep Dubey CGPSC में। अच्छा, आज से मैंने संविधान के लगभग 100 के आसपास 80 से 100 क्वेश्चन मैं आपको 4 से 5 वीडियो में दूंगा, जिसमें आज तक Cgpsc या cgvyapam, इनफैक्ट यूपीएससी में भी जो क्वेश्चन आए हैं ना, उसको मैं यहाँ पर समेकित करूँगा। ठीक, ये आपके आगामी Cgpsc CGSI परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। एक से अधिक तथ्य रहेंगे, ध्यान से पढ़िएगा। अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। स्टार्ट करते हैं। भारत में राज्यों के बीच सहयोग और समन्वय प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से कौन से संस्थान संविधानेतर या विधित्तर संस्था है? मतलब कुल मिला के जो संविधान में उल्लेखित नहीं है। ओके, देखते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद ये संविधान में उल्लेखित नहीं है। राज्यपाल सम्मेलन ये भी, आंचलिक परिषद नहीं है। लेकिन अगर मैं बात करूं अंतर्राज्यीय परिषद के बारे में तो इसका है दो सौ तिरसठ आर्टिकल, तो ये तो है, तो ऑप्शन नंबर सी मतलब चार कट जाएगा, तो कौन कौन सा आएगा? एक, दो और तीन, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विषय जिन पर कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडलों के अनुसमर्थन में ही या से ही संवैधानिक संशोधन संभव है? तो इसको पढ़ना, जैसे राष्ट्रपति के निर्वाचन में, ठीक है, राष्ट्रपति के निर्वाचन में संभव है। ओके, संसद के, संसद में राज्यों के प्रतिनिधित्व के लिए ये अनुमोदन संभव है, आधे से अधिक राज्यों की आवश्यकता है। सातवीं अनुसूची में कोई सूची या कोई कानून बनाना है उसमें हो सकता है। लेकिन किसी भी राज्य की विधान परिषद की समाप्ति करना है तो राज्य का मुद्दा हुआ ना, ना कि केंद्र का। तो इस प्रकार से आधे से अधिक राज्य इसमें नहीं है। जहां जहां चार ऑप्शन दिख रहा है उसको आप काट दो। तो देखना डी में चार दिख रहा है, काट दो, सी को काट दो, इसको काट दो, ये तो ये होता है एलिमिनेशन मेथड, जिसमें आप एक को पकड़ के बाकी का आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, ये आप हमेशा फॉलो करें दोस्तों, क्योंकि बहुत ही कारगर साबित होगा जब आप दो ऑप्शन में फंस जाएंगे या दो से अधिक ऑप्शन में फंसेंगे। अच्छा, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको लोकसभा और राज्यसभा दोनों के निर्वाचन में मताधिकार का अधिकार प्राप्त है? तो इसका आंसर मैं डायरेक्टली बताता हूँ। राज्य विधानमंडल के निम्न सदन के जो निर्वाचित सदस्य हैं उनको लोकसभा और राज्यसभा में निर्वाचन का मताधिकार प्राप्त है। हो सके तो इसका हैंड रिटर्न नोट्स बनाओ ताकि ये लिखने में, लिख के याद करने में आसानी हो जाएगा। भारतीय संविधान में निम्नलिखित में राज्यों में से किसने, किसमें अब तक का विधान परिषद का गठन नहीं हुआ है? अच्छा, यदि मैं सप्तम सातवें संशोधन उन्नीस सौ छप्पन के बारे में बात करूं तो इसमें ये उपबंध है। तो ये भी तो बहुत अच्छा हाईलाइटेड पॉइंट है ना कि सातवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ छप्पन को। अच्छा, अगर मैं विधान परिषद के बारे में बात करूं तो महाराष्ट्र में है, जैसा कि मैं जानता हूं, हम सब जानते हैं, बिहार में है, यूपी में है, पहले जम्मू कश्मीर में था, अभी वर्तमान में तो यूटी बन गया है, ठीक है। उसके बाद आंध्र प्रदेश में है, हो सकता है तेलंगाना और उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में प्रस्तावित है। तो कुल मिला के मध्य प्रदेश के अगर मैं बारे में बात करूँ तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, जहाँ पर विधान परिषद नहीं गठित हुआ है आज तक।
ठीक है, और अगला क्वेश्चन देखते हैं पांचवा नंबर का। संविधान के अनु-, अनुच्छेद 156 में उपबंध है कि राज्यपाल अपने पद ग्रहण की तारीख से 5 वर्ष के पद बंध तक पद धारण करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा निष्कर्ष निकाल सकते हैं? तो देखना, एक पहला क्वेश्चन तो आपको एक क्वेश्चन ही में मिल गया। एक अ-, अगला प्रश्न कि राज्यपाल का पद ग्रहण के बारे में किस अनुच्छेद में वर्णित है भारतीय संविधान के, तो 156। अब ऑप्शन में जाते हैं, ये यूपीएससी का उन्नीस सौ पंचानवे में आया हुआ क्वेश्चन है। किसी भी राज्यपाल को उसकी पदावधि की पूरी होने के पूर्व नहीं हटाया जा सकता। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, हटा सकते हैं, क्यों नहीं हटा सकते हैं? कई, कई राज्यपाल का कार्यकाल कितना रहता है, 1 महीने का, 2 महीने का, 3 महीने का, साल भर का, तो ऐसा फिक्स नहीं है। दूसरा, कोई राज्यपाल 5 वर्ष की अवधि के पश्चात तो अपना पद नहीं धारण कर सकता, दूसरा पद धारण नहीं कर सकता, ऐसा भी नहीं है। कोई राज्यपाल अगर 5 वर्ष का अवधि धारण कर लेता है तो दूसरे निकाय का भी सदस्य या वहाँ के प्रमुख हो सकते हैं। तो इसका आंसर दोनों कट जाएगा, तो ऑप्शन नंबर आएगा इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी। ठीक है, अच्छा वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कृपया करके सब्सक्राइब कर दें यार, ताकि मैं आगे आपके मोटिवेशन से कुछ अच्छा कर पाऊँ। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छठवां में। निम्नलिखित में कौन सा भारत के संविधान में तो स्पष्ट रूप से उल्लेखित नहीं किया गया है पर परिपाटी के रूप में पालन किया जाता है? तो मैं इसका डायरेक्टली आपको आंसर बता देता हूँ कि प्रधानमंत्री यदि निम्न सदन के सदस्य का बहुमत खो दे तो उनको अपना त्याग पत्र देना होगा। इस बात को विशेष करके ध्यान रखना, क्योंकि प्रधानमंत्री लोकसभा या आम सभा या निम्न सदन के सदस्य होते हैं, अपना बहुमत ही खो दिए तो क्या होगा, उनको अपना त्याग पत्र तो देना पड़ेगा। तो ये अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन गण का भाग है परंतु महाभियोग का अभिकरण या अधिकरण नहीं है। तो देखो, लोकसभा के सदस्य लोकसभा तो है, राज्यसभा भी शामिल होते हैं, राज्य के जो विधान, विधान परिषद है वो भी शामिल होते हैं, लेकिन विधानसभा, अच्छा यहाँ पर ना मैं अगर मैं बात करूँ तो इसका आंसर होना चाहिए था लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, लेकिन विधान परिषद के बारे में नहीं होगा, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिएगा अगर यहाँ पर कुछ गलती होता है तो बिल्कुल कमेंट करें, मैं उसमें सुधार करने का कोशिश करूंगा। ओके, निम्नलिखित में से अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है? तो भारत के प्रधानमंत्री के बारे में बोला गया है। पहला क्या है, सदन के दोनों, देखो संसद के दोनों सदनों का सदस्य में से अपने मंत्रियों का चयन करने के लिए स्वतंत्रता, एक चीज। दूसरा, इस विषय में भारत के राष्ट्रपति के साथ उचित परामर्श करके मंत्रिमंडल की सहयोगी का चयन करना। तीसरा, अपने मंत्रिमंडल के मंत्रियों के रूप में काम करने के लिए व्यक्तित्व, व्यक्तियों का चयन करना जो पूर्णतः स्वविवेक का प्रयोग करता है। ठीक है, अगला, अपने मंत्रिमंडल के सहयोगी का चयन करने के लिए सीमित शक्तियों, शक्तियां रखते हैं, क्योंकि स्वविवेक प्रयोग करने की शक्ति भारत के राष्ट्रपति में निहित है। तो इस सब में देखो ये लगभग सब मिलता जुलता कथन है, तो इसमें आपका सबसे जो, सबसे जो सटीक कथन है ना वो ऑप्शन नंबर बी सी बैठेगा। कैसे इसको देखना, अपने मंत्रिपरिषद के मंत्री के रूप में काम करने के लिए व्यक्तियों का चयन करने में पूर्णतः स्वविवेक का प्रयोग करेगा। कि प्रधानमंत्री, कोई भी प्रधानमंत्री ये चयन करेगा कि भाई मेरे हिसाब से जो मेरा मंत्रिपरिषद है वो गठित हो, और यही उसका स्वविवेक है जो राष्ट्रपति के साथ वो अपना परामर्श देगा, मतलब राष्ट्रपति को बोलेगा कि मैं जो मंत्रिपरिषद का एक लिस्ट दे रहा हूँ उसके हिसाब से आप मेरे को मंत्रिपरिषद का चयन करने का या आप चयन करके मुझे दीजिए। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो इसका ऑप्शन आएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब मैं बात करता हूँ संविधान संशोधन तिहत्तरवां, जिसमें पंचायती राज के बारे में दिया है। तो इसमें बताया गया है, इसमें पूछा गया है कि कौन सा प्रस्तावित सही नहीं है। तो अगर मैं बात करूँ पहला ऑप्शन से, सभी निर्वाचित ग्रामीण स्थानीय निकायों में सभी स्तर पर तीस प्रतिशत आरक्षण महिलाओं सीट के लिए आरक्षित हो, ये तो सही है भाई। अगला क्वेश्चन, अगला टॉपिक, अगला ऑप्शन है पंचायती राज संस्थानों के लिए संसाधनों के नियंत्रण के लिए राज्य अपने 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 वित्त आयोग के गठन करेगी, ये भी सही है। पंचायती राज के निर्वाचित कार्यकर्ता अपने पद पर कार्य करने के लिए अयोग्य ठहराए जाएँगे यदि वो दो से अधिक संतान, तो ये इसके बारे में उल्लेखित नहीं किया गया दोस्तों, तो इसका ऑप्शन आएगा ऑप्शन नंबर सी। लास्ट भी देख लेते हैं, यदि पंचायती राज के निकायों का राज्य सरकार द्वारा अतिक्रमण या विघटन कर दिया जाए तो छः महीने के भीतर चुनाव होगा, तो ये भी सही है। तो कुल मिला के इसका आंसर क्या आएगा option number option number C. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य होते हैं, मतलब देखो भारत में दो सदन, एक निम्न सदन लोकसभा, <coughs> सॉरी, एक उच्च सदन मतलब राज्यसभा। अब ये बोला गया है कि प्रधानमंत्री किसके सदस्य हैं, राज्यसभा, राज्यसभा के। तब क्या होगा देखते हैं, वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकते हैं, पहला चीज तो ठीक है। आगे देखते हैं, वे निम्न सदन में बजट पर नहीं बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं ना, अगर वो राज्यसभा के भी सदस्य हैं, जैसे इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी राज्यसभा की सदस्य थी, मनमोहन सिंह भी थे, लेकिन बाद में चुनाव करके वो आम सदन में आ गए थे। ठीक है, वे अच्छा बहस बजट पर बोल सकते हैं, वे केवल उच्च सदन में ही वक्तव्य देंगे, ये भी सही है। ठीक, यदि प्रधानमंत्री पद की शपथ ग्रहण करने के छह माह पश्चात निम्न सदन का सदस्य बनना पड़े, तो इसमें क्या बोला गया है कि प्रधानमंत्री उच्च सदन का सदस्य होगा, तो ये ऑप्शन आएगा कि अविश्वास प्रस्ताव, अविश्वास, वे अपने अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकता, क्योंकि प्रधानमंत्री जिसके ऊपर अविश्वास प्रस्ताव लगा है वो कैसे वोट देगा। तो ये सब बातें हैं, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला, यदि मैं बात करूं भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में राज्य की विधानसभा के प्रत्येक निर्वाचित सदस्य के सदस्यों की वोटों की संख्या उस राज्य की जनसंख्या के विधानसभा के कुल निर्वाचित सदस्य संख्या के विभाजित करके भागफल से प्राप्त करते हैं, तो एक हज़ार के गुणकों के बराबर होती है। ये तो आप जानते हैं कि भाई राज्य की कुल जनसंख्या मतलब कुल पॉपुलेशन बटे विधायकों की संख्या मल्टीप्लाई एक बटे एक हज़ार, ये फार्मूला है, ठीक, मततुल्य निकालने का। तो अब पूछा गया है कि वर्तमान स्थिति दो हज़ार उन्नीस सौ पंचानवे में जनसंख्या का जो तात्पर्य है वो कौन से जनगणना से लिया गया है, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ इक्यानवे के जनगणना से चल रहा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में कौन सा या निम्नलिखित में से क्या कथित है या वर्णित है? तो इसका देखते हैं। राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होगा, ये सही है। राष्ट्रपति संसद राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनता है। देखो राष्ट्रपति कब बनता है? राष्ट्रपति प्लस लोकसभा प्लस राज्यसभा, इसको मिला के अगर मैं बात करूं तो संसद बनते हैं, ठीक। तो ये क्या है, दोनों सही है, तो इसका आएगा ऑप्शन नंबर बी, एक और तो दोनों सही है, ठीक है। भारतीय संविधान की निम्नलिखित में कौन सा एक अनुसूची दल बदल विरोधी कानून या नियामक को प्रदर्शित करती है? तो यह है दसवीं अनुसूची। कुल कितने अनुसूची है? बारह अनु, बारह अनुसूची है ना। नौवां अनुसूची क्या है भाई? प्रारंभ में आठ अनुसूची था, फिर चार और बढ़ाया गया, एक उन्नीस सौ इक्यावन को, उन्नीस सौ इक्यावन को क्या था? भूमि सुधार कानून, ठीक। फिर आया कौन सा अगला आया दसवीं अनुसूची, तो उसमें दल बदल के बारे में। फिर पंचायती राज का है तेरहवां और चौदहवां नंबर का, सॉरी बारहवां, ग्यारहवां पंचायती राज, और बारहवां क्या है? बारहवां है नगर निगम से संबंधित, ठीक। तो इस कुल मिला के बारह अनुसूची है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में कौन सी अनुसूची दल बदल विरोधी कानून का जो मतलब बताया गया वो अभी बता चुका हूँ, दसवीं अनुसूची, ठीक है। भारतीय संविधान मान्यता देता है, तो भारतीय संविधान क्या मान्यता देता है? धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को, जो आर्टिकल नंबर उनतीस तीस में बताया गया है, ठीक है, इसको ध्यान में रखना। ओके, निम्नलिखित कौन में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। इसमें लिखा है कि भारतीय संविधान में कोई संशोधन लाने का उपक्रमण किया जा सकता है। कहाँ लाया जा सकता है? लोकसभा में ला सकते हैं, बिल्कुल। राज्यसभा में ला सकते हैं, बिल्कुल। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, अगर सेंट्रल के बारे में बात करूँ, विधान परिषद और राष्ट्रपति के बारे में नहीं बताया गया, तो ऑप्शन नंबर जहाँ पर एक दो होगा वो सही होगा, बाकी कट जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से धन विधेयक के बारे में आपको एक कथन बताना है, क्या इसमें सही है, सॉरी क्या इसमें सही नहीं है। धन विधेयक संसद के दोनों सदनों में किसी एक सदन में प्रस्तावित होता है, ये सही है भाई, ये तो सिंपल दिख रहा है। फिर भी अगला ऑप्शन देख लेते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष का निर्णय करने के लिए अंतिम पदाधिकारी कोई भी बिल धन विधेयक है या नहीं। भाई लोकसभा का अध्यक्ष ये निर्णय नहीं लेगा, ये तो राष्ट्रपति से पहले जाएगा उसके बाद, तो ये कथन तो सही है। इसका निर्णय कौन लेगा, प्रस्तुत कौन करेगा? राष्ट्रपति। लेकिन निर्णय लेने का अधिकार किसके पास है? अध्यक्ष के पास, ठीक है। अगला, लोकसभा द्वारा पारित किसी भी धन विधेयक का राज्यसभा द्वारा चौदह दिन के बाद लौटाया जा सकता है, मतलब चौदह दिन तक रख सकते हैं, ये भी सही है। राष्ट्रपति किसी भी धन विधेयक का लोकसभा में पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता, यार लौटा सकता है, संशोधन हो चुका है, मतलब इसका आंसर आएगा धन विधेयक के दोनों सदनों में किसी भी सदन में प्रस्तावित किया। धन विधेयक केवल निम्न सदन में प्रस्तावित होता है, कहाँ पर? लोकसभा में। तो इसका आंसर क्या आएगा? यही तो गलत है ना, बाकी सब सही है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये थोड़ा पढ़ने में अगर ध्यान से पढ़ते हो तो कहीं ना कहीं आप सब चीज़ पढ़ चुके हो, अगर ध्यान से पढ़ोगे तो सौ परसेंट बनेगा, ठीक। आगे देखते हैं, तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे के बारे में दिया हुआ है। क्या दिया है? मैं सीधा आपको आंसर बताता हूँ। इसका उद्देश्य क्या है? देश में मजबूत एवं जीवांत पंचायती राज संस्थान का बुनियाद। जहां पर पंचायती राज दिख गया दोस्तों तुरंत लगा देना, बाकी तो ऐसे ही कट जाएगा यार। Option number C.
अध्यक्ष सदन पे किसी भी सदस्य को बोलने से रोक सकता है और किसी अन्य सदन को बोलने दे सकता है। तो ये क्या घटना कहलाता है? ये कहलाता है बैठ जाना। एक दो क्वेश्चन और है, उसके बाद ही खत्म होता है। भारतीय, भारत की जो महान्यायवादी के विषय के बारे में आपको बताना है, जो यूपीएससी में 2002 में आया था, सर 2000 में आया था, वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है, ये तो हम जानते हैं। महान्यायवादी एजी को नियुक्त करता है राष्ट्रपति। वह अप, वही योग्यता रखता है जो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। ये भी ये आगे पढ़ते हैं, इसके बाद देखेंगे। ये सही है, उसे संसद के किसी भी एक सदन का सदस्य होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं। जहां जहां तीन दिख रहा है काट दो काट दो काट दो, मतलब बी सी डी कट गया तो ऑप्शन नंबर ए ही आएगा। तो ऐसे बना सकते हो। अच्छा अच्छा लग रहा होगा तो भाई थोड़ा मेहनत लग रहा है, तो अगर अच्छा लगे तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसा वीडियो मैं आपको देता रहूँ। और इसका पीडीएफ चाहिए तो मेरे telegram link को ज्वाइन कर लेना, वहाँ से आपको मिल जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है इस सीरीज़ का, भारत में वित्त सचिव का मुख्य कार्य क्या है? तो वो उनका मुख्य कार्य क्या होता है? राष्ट्रपति का जो वित्तीय मामला है ना उसको देखने का। और वित्त आयोग का गठन, तो वित्त आयोग के बारे में 280 अनुच्छेद में बताया गया है, जिसमें एक सदस्य और दो उसके, सॉरी एक अध्यक्ष दो सदस्य होंगे। स्टार्टिंग में एक थे, फिर बढ़ाया, फिर कम किया, तो बहुत सारे संशोधन के बाद फिर वर्तमान में एक और दो, इसको याद रखना। तो इस प्रकार से सेशन खत्म होता है। इसको मैं कंटिन्यू रखूंगा, अगर आपको अच्छा लगेगा तो बिल्कुल मेरे साथ बने रहें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगला वीडियो में। God bless you all.